हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। दोस्तों, सेंटेंस इम्प्रूवमेंट का पार्ट नंबर वन हमने लास्ट लेक्चर में किया था। आज हम करेंगे पार्ट सेकंड, और ये वो सारे सेंटेंस इम्प्रूवमेंट हैं जो कि CGL Tier-1 2020 में पूछा गया था। लास्ट वीडियो आप सभी ने देख ही लिया है, लेकिन अगर किसी ने नहीं देखा हो सो प्लीज़ आप उसको देख लीजिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी playlist की, या आप सर्च कर लीजिएगा sentence improvement maths by Ashish sir classes. और अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप लाइक करना, सब्सक्राइब करना या दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक, और हम कुछ रूल्स वगैरह भी डिस्कस करेंगे हर सेंटेंस में जो भी ज़रूरत होगी। चलिए देखिए, पहला सेंटेंस है हमारा, what are the examples, what were the examples that the writer gave to prove, proved his point. So sentence का जो फॉर्मेशन है वो पास्ट टेंस में है, यहाँ पे हमें साफ साफ क्लियरली दिख रहा है। सो, यहाँ पे भी पास्ट आएगा आपका, यानी कि यहाँ पे गेव आना चाहिए, और यहाँ पे भी इन्होंने ईडी ले रखा है। सो, अब हम ढूंढते हैं कि कहाँ कहाँ पर हमें मिल सकता है पास्ट। सो, आपका यहाँ पर है पास्ट। आप देखेंगे फर्स्ट ऑप्शन में गिव है तो फिर गिव तो नहीं आएगा, ये हमारा कैंसिल आउट। फोर्थ में देखेंगे तो गिवन, गिवन भी नहीं आएगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म डायरेक्टली नहीं आएगी, सो ये भी आपका कैंसिल हो गया। सो या तो आपका आंसर होगा नो सब्सटीट्यूशन या तो option number second. So gave, ऐसे कौन-कौन से एग्जाम्पल्स थे जो राइटर ने दिया था, किस चीज़ के लिए दिया था, ताकि वो कर सके क्या, टू प्रूव। सो टू के बाद आपका हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, ना कि ईडी फॉर्म आती है। सो इस हिसाब से आपका जो ऑप्शन नंबर सी है नो सब्सटीट्यूशन का, ये भी कैंसिल हो गया। आप ध्यान से देखिए यहाँ पे टू प्रूफ है, टू प्रूव, सो ये आपका राइट आंसर है, the writer gave to prove his point. So option number second is the right answer. Next sentence देखिए, if you are not able to go out, अगर आप बाहर जाने की स्थिति में नहीं हो, did not worry. यहाँ पे आप देखेंगे इन्होंने did you, did use किया हुआ है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सेंटेंस की जो फॉर्मेशन है, स्टार्टिंग है वो आर से हो रही है, यानी प्रेजेंट से, तो आगे भी हमें प्रेजेंट चाहिए। ऑप्शन पढ़ लेते हैं, do not worry, worrying, worrying not का तो कोई सेंस नहीं बन रहा ना, go out worrying not, no substitution होगा नहीं क्योंकि वी नीड टू इम्प्रूव, हमें डिड को कैंसिल आउट करना है। अब यहाँ पे पहला ऑप्शन है डोंट वरी, सेकंड है डोंट वरीड। सो डोंट के बाद आपका वी वन आएगा हमेशा, राइट। सो डोंट वरीड का तो सेंस नहीं बनेगा क्योंकि वरीड पास्ट में चला जाएगा और डू नॉट या डिड नॉट के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। सो जो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वो आंसर है। आप खुद से भी वीडियो पॉज करिए और फिर खुद से भी सॉल्व करिए। अगर कोई क्वेश्चन ऐसा है जिसमें आपको लगता है कि मैंने जो बताया वो समझ में नहीं आया या डिफिकल्ट है तो आप कमेंट बॉक्स में भी मुझे बोल सकते हैं। अगला देखिए, The warden punished the students, warden ने क्या किया? पनिश्ड किया था स्टूडेंट को। ये प्रेजेंट है या पास्ट है? राइट, right, पास्ट है। Who violates the rules of the hostel, ठीक है, पास्ट है यहाँ पे, तो इसका मतलब आगे सेंटेंस भी पास्ट में होना चाहिए, तो हु वॉयलेट्स तो नहीं होगा। ऑप्शन देखते हैं, हु इज वॉयलेटिंग नहीं, हु आर वॉयलेट नहीं, नो सब्स्टिट्यूशन नहीं। सो आपका राइट आंसर क्या हो गया? राइट आंसर हो गया option number A, who violated. मतलब वार्डन ने पनिश उनको किया था जिन्होंने वॉयलेट मतलब रूल को किया, मतलब जिन्होंने रूल की रूल रूल को वॉयलेट किया था, violated the rules of the hostel, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ प्रेजेंट होता, सपोज करिए कि यहाँ ईडी होता, ईडी नहीं होता, वार्डन पनिशेज ईएस होता, सो क्या आंसर होता? तो फिर आपका ना ये एस हट करके यहाँ पे सिर्फ वॉयलेट हो जाता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मैं आपको एक एक्स्ट्रा रूल बता देता हूँ, हु विच दैट जब भी रिलेटिव प्रोनाउन होते हैं और उसके बाद अगर वर्ब आता है तो वो हमेशा उसके पहले यूज किए गए नाउन के अकॉर्डिंग आता है। नाउन प्लूरल है तो वर्ब भी आपका प्लूरल होगा, वॉयलेट। अगर सिर्फ स्टूडेंट होता तो फिर होता वॉयलेट्स, लेकिन क्योंकि हाँ ये तो मैंने आपको तब बताया, ये जब होगा जब यहाँ पे आपका पनिशेज यानी कि प्रेजेंट में होता, बट क्योंकि यहाँ पे पास्ट में है तो फिर अब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Who violated. Move to the next sentence. The minister along with his team members is expected to arrive shortly. So देखिए, आप जब भी कभी पढ़ेंगे सेंटेंस को और अगर आपको ये वर्ड दिख जाए as well as, along with, beside, in addition to, with, ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जो आप पढ़ेंगे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट चैप्टर में। इसका रूल क्या कहता है कि जब भी दो सब्जेक्ट्स को इन कुछ पर्टिकुलर वर्ड्स से जोड़ा जाता है, जैसे मैंने बताया ना as well as, in addition to, along with, along, besides, पढ़ लीजिएगा बाकी सारे वर्ड्स उसमें। सो, आपका जो मेन वर्ब है, मेन वर्ब कहाँ पे है? ये है आपका, ये हमेशा आएगा आपका फर्स्ट वाले सब्जेक्ट के अनुसार। यहाँ पे दो सब्जेक्ट कहाँ है, एक है द मिनिस्टर सब्जेक्ट वन और एक है उसके टीम मेंबर्स सब्जेक्ट टू। अगर मान लीजिए सब्जेक्ट टू यहाँ पे होता यानी प्लूरल, और अगर इज सब्जेक्ट वन यानी कि द मिनिस्टर बाद में होता तो फिर आपका आर आता। लेकिन अब यहाँ पे आपका कैसे आएगा, सब्जेक्ट वर्ब, सब्जेक्ट फर्स्ट के अनुसार। The first subject is plural, sorry singular, right.
मिनिस्टर सिंगुलर है तो आपका जो मेन 90% चांसेस होंगे अगर ये वर्ड्स आपको दिखेगा ना तो इसी रूल्स पे बेस्ड एरर मिलेगा आपको। सो नाइन यहाँ पे आपका क्या होना चाहिए, इज होना चाहिए, इज सही है। पहले हम ऑप्शन एलिमिनेट कर लेते हैं, आर आर आर, ओके सब में ही आर है, सो फिर हमारा आंसर हो जाएगा नो सब्सटीट्यूशन। ठीक है, इसमें फिर आपको ज़्यादा कुछ देखने वेखने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे क्वेश्चंस में आपका टाइम भी बहुत बचता है। Is expected to arrive shortly. आगे देखिए, many artisans were almost without any work during the pandemic. तो पैंडमिक के समय बहुत सारे आर्टिशंस थे जो क्या थे, ऑलमोस्ट बिना काम के थे। सो क्या क्या होना चाहिए इसका आंसर, पढ़ लेते हैं ऑप्शन। विदाउट एनी ऑलमोस्ट, देखिए जो विदाउट है ना ये है आपका बेसिकली प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन नाउन को रेफर करेगा, यानी किसको रेफर कर रहा है, वर्क को, विदाउट एनी वर्क। सो आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो विदाउट किसको रेफर कर रहा है, यहाँ पे किसको क्वालिफाई कर रहा है, any almost. So without any almost या विदाउट ऑलमोस्ट या एनी ऑलमोस्ट विदाउट। सो देखिए ये सेंस, सेंस नहीं बन रहा ना यहाँ पे, without any almost, without any almost को तो नहीं क्वालिफाई करेगा ना, विदाउट ऑलमोस्ट को भी क्वालिफाई नहीं करेगा, ऑलमोस्ट एनी विदाउट वर्क नहीं होता, विदाउट एनी वर्क, क्योंकि ये एनी जो है ना, ये एनी देखिए एनी विदाउट के लिए यूज नहीं हो रहा, एनी वर्क के लिए यूज हो रहा है, तो वो वर्क के पहले एनी आएगा। ठीक है, सो इस हिसाब से आपका ऑप्शन फोर भी गलत हो गया। और एनी डिटरमाइन का काम करता है, ये दोनों साथ में हैं, और इनको जो रेफर कर रहा है, क्वालिफाई कर रहा है, वो प्रीपोजिशन कर रहा है, तो वो उसके पहले आएगा। ऑलमोस्ट आपका एडवर्ब है। हालांकि इसमें इतना Grammar रूल की ज़रूरत नहीं थी, आप एक बार जब पढ़ेंगे सेंटेंस को सो स्ट्रक्चर से भी आपको आइडिया मिल जाएगा कि इसका आंसर होना चाहिए नो सब्स्टिट्यूशन। चलिए अगले सेंटेंस की तरफ चलते हैं। Sameer gave very less information to Munir about the progress of the work. Sameer ने, पास्ट है यहाँ पे, मतलब इंफॉर्मेशन दिया था मुनीर को बहुत कम कि जो प्रोग्रेस चल रहा है काम में। अब देखिए यहाँ पे ऐसी कोई भी चीज़ इन्होंने नहीं बताई है जिससे कि मैं ये बता सकूं कि ये प्रेजेंट है या पास्ट है, राइट। इन्होंने यहाँ पे एगो नहीं लगाया, इन्होंने यहाँ पे यस्टरडे नहीं लगाया, कोई पास्ट का टाइम नहीं लगाया, कोई प्रेजेंट का टाइम नहीं लगाया, तो मैं ये नहीं बता सकता कि सेंटेंस प्रेजेंट में होगा या पास्ट में। सो, इसका मतलब ये हुआ कि जो सेंटेंस पास्ट में दिया है, हम इसका जो एक तरीके से नेचर है वो नहीं बदलेंगे, ठीक है, नेचर नहीं बदलेंगे, ये पास्ट में दिया है सो पास्ट में ही हम इसे रखेंगे। और सेंस पास्ट को जस्टिफाई भी कर रहा है कि मुनीर को नहीं दिया था या लेस इन्फॉर्मेशन दिया था। सो, फिर हम इसको पास्ट में ही रखेंगे। सो, हम प्रेजेंट को कैंसिल कर देंगे, ठीक है। और देखिए यहाँ पे गैव वेरी, अच्छा इन्फॉर्मेशन एक ऐसा वर्ड है, कुछ नाउन्स आप नाउन चैप्टर पढ़िएगा वहाँ लिखा मिलेगा, कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जो हमेशा विदाउट एस या ई एस आते हैं, उसमें आप एस या ई एस जोड़कर उनको प्लूरल नहीं बना सकते। जैसे, जैसे क्या बोलते हैं इसे, इक्विपमेंट हो गया, फर्नीचर हो गया, एविडेंस हो गया, jewellery, luggage, baggage, language, scenery. So याद इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा, ये सारी चीज़ें आपको हेल्प करती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इंफॉर्मेशन आ गई तो आपने फटाफट कैंसिल कर दिया इसे। अब जब दो कैंसिल हो गए तो मेरा आंसर या तो नो हो एरर होगा या तो give very little information. So यहाँ पे सिर्फ दो वर्ड है जो आप डिफरेंट आपको दिख रहा है, एक तो लेस और एक लिटिल। आपको इन दोनों से पता लगाना है कि सही आंसर कौन सा हो सकता है। तो आपको अब ये पता होना चाहिए कि लेस और लिटिल का मतलब क्या होता है। तो दोनों का मतलब सेम ही है, कुछ भी नहीं, मतलब लेस इंफॉर्मेशन मतलब कुछ भी नहीं। लेकिन जो ये आपका लेस है ये आपका कंपेरेटिव डिग्री है। लेस क्या है आपका? कंपेरेटिव डिग्री, और ये जो है आपका पॉजिटिव डिग्री, या आप बोलिए इसको एडजेक्टिव की तरीके से आप भी यूज कर सकते हैं इसको, जो यहाँ पे आपको रेफर जो क्वालिफाई कर रहा है इंफॉर्मेशन को, है ना। और लेस यानी कंपेरेटिव डिग्री का हम यूज तब करते हैं जब हम तुलना कर रहे हो, कंपेयर कर रहे हो। अदरवाइज हम नॉर्मल बातों में लिटिल का यूज करेंगे, जिसका मतलब होता है थोड़ा सा भी नहीं। और ए लिटिल का मतलब होता है थोड़ा, कंफ्यूज मत होइएगा, लिटिल का मतलब होता है थोड़ा सा भी नहीं। और क्या बता सकते हैं इसमें, हम्म, आपको पढ़ा, आपने पढ़ा होगा लिटिल लेस लीस्ट, ठीक है। लिटिल, लिटिल आपका पॉजिटिव डिग्री है, लेस कंपेरेटिव, और लीस्ट जो है सुपरलेटिव डिग्री है। सो यहाँ से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये आपका गलत हो गया, आपका राइट आंसर होगा लिटिल, क्योंकि कंपैरिजन नहीं कर रहे हैं ना हम किसी चीज़ की, इंफॉर्मेशन की इंफॉर्मेशन से। सो कंपेरेटिव डिग्री का सेंस नहीं होगा, comparative degree we use only to compare. आगे देखिए, the news are true, okay, so is being true और आर बीइंग ट्रू, बीइंग का तो कोई सेंस नहीं बनता, मतलब इसको सच, सच दिखाया जा रहा, बनाया जा रहा है, ऐसा सेंस नहीं है यहाँ पे। पैसिव वॉइस है दोनों, हमें एक्टिव वॉइस में चाहिए। सो या तो आर ट्रू होगा या इज ट्रू होगा। देखिए अभी मैंने आपको कुछ वर्ड्स बताए थे ना, फर्नीचर, इक्विपमेंट्स, न्यूज़ भी उनमें से एक है। सो न्यूज़ हमेशा सिंगुलर कंसिडर होता है और उसके साथ आप आर नहीं लगाएंगे, आप क्या लगाएंगे, इज। सो ये आपका ट्रू है। न्यूज़ का फुल फॉर्म क्या होता है अगर आपको पता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। आई वाना नो कि आपको पता है या नहीं, सो प्लीज़ मुझे बता दीजिए कमेंट बॉक्स में न्यूज़ का फुल फॉर्म।
हम्म, आगे देखिए, the crowd gave, the crowd have gathered around the sea to watch the actors. अभिनेताओं को देखने के लिए पब्लिक भीड़ ने क्या किया, वो गैदर्ड हो गए कहाँ पे, अराउंड द एरिया। ठीक है, तो अब देखिए ये भी एरर आपका नाउन से ही है। कैसे, यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है क्राउड। क्राउड का मतलब होता है भीड़। ये किस प्रकार का नाउन है, ये एक कलेक्टिव नाउन है, है ना। लोगों के भीड़ को क्या बोलते हैं, क्राउड। सो कलेक्टिव नाउन को हमेशा क्या कंसिडर किया जाता है, सिंगुलर। क्राउड क्या है, सिंगुलर। सो यहाँ पे हैव नहीं आएगा, हैव यहाँ से कैंसिल हो गया, हैव यहाँ से कैंसिल हो गया, नो इंप्रूवमेंट आएगा नहीं। आ, तो आपका जो आंसर है वो बचा हैज वाला ऑप्शन नंबर सेकंड। इजी था ये वाला काफी। आगे देखिए, I wish I have come an hour sooner. काश, I wish का मतलब क्या होता है, काश कि मैं एक घंटा पहले आ गया होता। सो देखिए ये जो है ना, जब भी सेंटेंस की शुरुआत होगा I wish से, तो इसमें क्या, इसका मतलब होता है कि मैं कल, मेरी ख्वाहिश है जो पूरी नहीं हुई, मतलब ये पास्ट को रेफर करता है हमेशा। ये हमेशा किसको रेफर करेगा, पास्ट को। भाई I wish कि मैं एक घंटा पहले आता, मतलब ये कब के बारे में बात कर रहा है, पास्ट के बारे में, एक घंटा पहले के बारे में। और इसका मतलब ये भी होता है कि वो पहले नहीं आया, यहाँ पे जो काम दिखाना चाहते हैं वो नहीं हुआ, है ना, क्योंकि वो चाहता था काश मैं एक घंटा पहले आया होता। तो इन प्रकार यानी कि ये काल्पनिक सेंटेंसेस हैं, इमेजिनरी सेंटेंसेस हैं, तो इसमें हमेशा जो आपका जो सेंटेंस है वो पास्ट में बनता है। सो हैज़ नहीं आएगा, हैड हैज़ नहीं आएगा, विल नहीं आएगा, आपका सिर्फ और सिर्फ बचता है यहाँ पे हैड, हैड आएगा आपका, ये राइट आंसर है। I wish I had come an sooner hour sooner. आगे देखिए, preparing children for uncertainties keeps them in readiness to face challenges. देखिए यहाँ पे इस वर्ब है ना, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी कि सिंगुलर वर्ब, सिंगुलर वर्ब का यूज, ये अच्छा ये फिफ्थ फॉर्म है, सॉरी ये फिफ्थ फॉर्म है। हम जनरली फर्स्ट फॉर्म बोल देते हैं बट ये फिफ्थ फॉर्म होता है एस ई एस लगने के बाद, बट ठीक है अभी हम यहाँ पे लेके चलते हैं कि सिंगुलर वर्ब, यहाँ पे एस लगा करके इन्होंने सिंगुलर वर्ब जो है ले रखा है प्रेजेंट में। सो, इसका मतलब अगर ये सिंगुलर है वर्ब तो आपका जो सब्जेक्ट है वो भी सिंगुलर होना चाहिए। सो, आप कह देंगे कि सर जो हमारा सब्जेक्ट है वो तो प्लूरल है और प्लूरल है तो ये गलत हो गया। देखिए tell me, let me tell you something, जो चिल्ड्रन है ना ये इसका मेन वर्ब नहीं है, ये इसका मेन सॉरी मेन सब्जेक्ट नहीं है। आपको लग रहा होगा कि चिल्ड्रन सब्जेक्ट है बट चिल्ड्रन सब्जेक्ट नहीं है।
सब्जेक्ट के देखिए यहाँ पे बच्चों की बात नहीं की जा रही है, यहाँ पे बच्चों की बात नहीं की जा रही है, बच्चों को तैयार करने की बात की जा रही है। प्रिपेयरिंग चिल्ड्रन, प्रिपेयरिंग चिल्ड्रन जो एक्शन है ना, ये जीरंड जो वर्ब होता है उसको जब हम जीरंड के तरीके से यूज करते हैं तो वो बन जाता है, उसको नाउन बन जाता है, तो हम एज सब्जेक्ट यूज कर सकते हैं। जैसे बोलते हैं ना running is good for health, running हमारा आईएनजी आ गया, swimming is good a good exercise. So यहाँ पे क्या हुआ, प्रिपेयरिंग आपका मेन सब्जेक्ट है, तैयार करना, किसको तैयार करना, बच्चों को। सो ये हमारा सिंगुलर है, क्या है ये हमारा सिंगुलर। सो यहाँ पे इसके हिसाब से हमारा ये सही है, बच्चों को तैयार करना अनसर्टेनिटीज के लिए keep them, keeps them in readiness. So keeps सही है। सो कीप यहाँ पे आप ऑप्शन नंबर फोर में देखेंगे तो कैंसिल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू कैंसिल हो जाएगा। अब आपके पास जो फर्स्ट और थर्ड है सेम ऑप्शन है, सॉरी फर्स्ट और ऑफ क्वेश्चन में जो दिया हुआ है सेम है, फर्क सिर्फ इतना है आपको रीड और सॉरी इन और फोर से पता लगाना है कौन सा आंसर होगा। So keeps them for in readiness नहीं होगा ना, इन का मतलब अंदर, इन रेडीनेस नहीं होगा आपका, फॉर रेडीनेस, फॉर पर्पस को शो करता है। तो ये आपका आंसर हो गया। अगला है the teacher advise the children to went near the lake. अब यहाँ पे देखिए आप, आपने देख लिया कि यहाँ पे एडवाइज जो है पास्ट है। सो आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा, जैसा हम अभी तक कई बार डिस्कस करते भी आ रहे हैं कि जब ये पास्ट है सो मेरा ये भी पास्ट में होना चाहिए, है ना। लेकिन ये आपने नरेशन अगर पढ़ा होगा ना तो उसमें कुछ होते हैं इंपेरेटिव सेंटेंसेस। सो उसमें क्या होता है, उसमें जब आपका जो जैसे आम, हाँ जैसे कंजक्शन हम दैट यूज़ करते हैं ना नॉर्मली डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच में इन्वर्टेड कोमा को हटाने के लिए, इसमें टू यूज़ किया जाता है। इसमें क्या यूज़ किया जाता है, टू, दैट नहीं यूज़ किया जाता। और टू के बाद डायरेक्टली आपका वी वन डाल करके वर्क दे दिया जाता है। The teacher advised me to study late, to study English more, the teacher advised me no to go outside in Covid, teacher advised me not to play with you know bad students. So यहाँ पे क्या होगा, टू है आपका, to the teacher advised the children not to go, ऐसे बनेगा, ये फॉर्मेशन होता है आपका। So not to go, go कहाँ पे आपका, ऑप्शन नंबर थर्ड, ये आपका राइट आंसर है। मैंने नरेशन करवाया था, शायद वहाँ पे इसको डिस्कस किया है। अगर आपको डाउट है ना थोड़ा सा भी, फटाफट आप नरेशन चैप्टर ओपन करिए, whatever book you use, you choose to study, आप उसमें अपना नरेशन देखिए और इंपेरेटिव सेंटेंसेस को ढूंढिएगा जहाँ पे एडवाइस, कमांड ये सब दिया जाता है। सो आप देखेंगे वहाँ पे आपको ये मिलेगा not to do something, right, ये आपका राइट आंसर है।
आगे देखिए, हाँ ये बड़ा अच्छा वर्ड, ये बड़ा अच्छा सेंटेंस है दोस्तों, इसका आंसर आप ज़रूर वीडियो पॉज करके मुझे दीजिए। आई, मैं जानना चाहता हूँ कि भाई आपको पता है या नहीं, क्योंकि क्यों ये अच्छा है, क्योंकि इसमें phrasal वर्ब का यूज़ किया है। जब भी आपको सेंटेंस को टफ बनाना है, क्वेश्चन टफ बनाने हैं, आप जाते हैं प्रीपोजिशन या phrasal वर्ब की तरफ, क्योंकि रूल्स ऑलमोस्ट 90% लोग याद कर लेते हैं, but phrasal verb you know really creates difficulty to them. So आपको देखना है यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, fell over. He fell over in studies owing to his illness. Owing to reason show करता है, कारण। क्या कारण है? बीमारी। बीमारी के कारण वो पीछे पढ़ाई में पीछे हो गया। सो, अब ऐसा मत सोचिएगा कि पीछे डायरेक्टली पीछे कोई सेंस करता है। phrasal वर्ब में क्या होता है कि एक वर्ब होता है और वर्ब के बाद प्रीपोजिशन होता है, दोनों का कॉम्बिनेशन मिलके बनाता है आपका phrasal वर्ब। अगर आपको इन सब चीज़ों के बारे में, इन रामायण के बारे में ऑलरेडी पता है तो आप थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड भी कर सकते हैं, राइट। ऐसा नहीं है कि मैं जो बता रहा हूँ उसको सुनना है, आपको पता है उसके बावजूद पता है तो आप थोड़ा फॉरवर्ड कर लीजिए। सो, अब यहाँ पे आपको चारों phrasal वर्ब के मीनिंग पता होने चाहिए। Fell over, fell out, fell for, fell behind. Fell out का मतलब होता है क्वेरल करना, यानी लड़ना। एक और होता है फेल, क्या होता है, फेल फाउल ऑफ, यस, इसका मतलब भी होता है लड़ना। फेल फॉर का मतलब होता है किसी से अट्रैक्ट हो जाना। फेल ओवर का मतलब होता है गिरना, धड़ाम से कहीं पे गिर जाना। और फॉल बिहाइंड का मतलब होता है पीछे छूट जाना। तो वो पढ़ाई में पीछे छूट गया बिकॉज ऑफ इलनेस। अभी मैंने आपको क्या बताया कि जैसा आप, आप जैसा, जैसे मैंने पीछे छूट गया तो ज़रूरी नहीं है कि बिहाइंड आपका आंसर हो, मैंने ऐसा आपको बोला था, लेकिन आंसर बिहाइंड ही निकला। सो, इसमें फॉल बिहाइंड का मतलब है पीछे छूट जाना। हर बार ऐसा नहीं होगा कि जैसा आपको मीनिंग चाहिए वैसा ही वर्ड आपको रिप्रेजेंट करेगा मीनिंग, क्योंकि phrasal वर्ब अपना ऑल टुगेदर मीनिंग चेंज कर देते हैं हर वर्ब या हर प्रीपोजिशन के साथ। सो phrasal वर्ब को थोड़ा केयरफुली करिएगा, हमने वीडियोस बनाए हुए हैं, आप सर्च करिए बस phrasal verb maths by ASHISH sir. चलिए अगला देखिए, he will lose all his wealth if he doesn't mends his way. So mends his way मतलब एक तरीके, मेंड्स का मतलब होता है ना अमेंडमेंट्स करना, सुधार, सुधार करना। सो बेसिकली अब द वे ही मतलब मेंड्स हिज वे का मतलब होता है अपने आप को सुधारना। So he will lose all his wealth if he doesn't mends his way. So यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, डज नॉट, राइट, डजंट लिखा हुआ है ना। डजंट के बाद आपका कभी भी एस या ई एस नहीं आता, सिर्फ मेंड बनेगा। सो आपको ढूंढना है कहाँ पे मेंड है। सो यहाँ पे भी एस है, नहीं बनेगा।
यहाँ पे डू लिखा हुआ है, डू तो नहीं होगा, ही के साथ डज आता है। नो इम्प्रूवमेंट भी नहीं होगा because we have to improve this. So ये खत्म, ये खत्म, ये खत्म। आप देखेंगे डजेंट मैंड, ये आपका राइट आंसर है। अगला सेंटेंस है हमारा, a need of an hour is to provide employment to the youth of the country. Okay, so ये क्या होता है, देखिए नीड ऑफ एन आवर मतलब ज़रूरत है इस समय की सबसे बड़ी कि ब-, लोग बच्चों को, यूथ को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवाई जाए। सो नीड ऑफ आवर का मतलब समय की ज़रूरत। अब लेकिन क्या है ना कि इसमें आप आर्टिकल वगैरह नहीं देखेंगे कि भैया नीड के पहले ए आएगा, आवर के पहले एन आएगा, जो कि जनरली आता भी है। यहाँ पर क्या होगा कि ये एक फ्रेज है और ये फ्रेज चेंजेस नहीं, चेंज नहीं होते, जैसा होता है आपको ये उसी तरीके से याद करने होते हैं। सो फ्रेज में ना आपका हमेशा द यूज होगा, the need of the hour, the need of the hour, या आवर बोलिए या आवर बोलिए, the need of the hour, ये जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि दोनों जगह हमें द चाहिए, ये फ्रेज है, ये आपको याद करने होंगे ऐसे फ्रेजेस। आगे देखिए, bats huddle together to get warm of each other's body. ठीक है, सो अगर आपको ज़्यादा Grammar की नॉलेज नहीं है तो वोकेबलरी इंप्रूव ज़रूर करिए क्योंकि वोकेबलरी बहुत हेल्प करेगा। सो, देखिए बैट, बैट्स हडल, हडल का मतलब होता है ना थोड़ा यू नो भीड़ में हो जाना, हडल का मतलब होता है ना पब्लिक पास पास आ जाती है, टुगेदर आ जाती है, तो बैट हडल मतलब वो चिपक रहे हैं। बैट्स क्या करते हैं, पास पास आ जाते हैं, क्यों? ताकि उनको, उनके शरीर को गर्मी मिले एक दूसरे की बॉडी से। सो, देखिए यहाँ पे to get warm off, so ये वाला ऑफ तो आप कैंसिल कर देंगे, ये ऑफ मतलब ये जो ऑफ है ना एक तरीके से प्रीपोजिशन आपको वैसा सेपरेशन वाला ऑफ है और वार्म ऑफ नहीं होगा। Warmth from warming, warming from नहीं हो जाएगा, क्यों? क्योंकि टू गेट वार्मिंग सेंस नहीं दे रहा ग्रामेटिकली। सो अब आप या तो वार्मथ फ्रॉम लगाएँगे या तो वार्म ऑफ लगाएँगे। सो आप, मुझे अंदाज़ा है कि आप इसका वार्मथ फ्रॉम लगा देंगे, फ्रॉम ईच अदर्स बॉडी, ये सही है। लेकिन अगर थोड़ा डीप हम बात करें तो मैं आपको बता दूँ कि ये, ये जो है आपका, देखिए ये जो है आपका एडजेक्टिव है जो रेफर करता है, जैसे बोलेंगे ना वार्म क्लोथ्स, यानी कि जो कपड़ों को क्वालिफाई करेगा, तो ये एडजेक्टिव है। जबकि वार्म की अगर मैं बात करूँ सो ये आपका वर्क कर सकता है as a warmth from noun, as a noun work कर जाएगा। और टू गेट, टू गेट हम कुछ प्राप्त करना चाहते हैं, क्या क्या प्राप्त करना चाहते हैं, तो जो ऐसे क्या मतलब आंसर दे दे, जो क्या का आंसर दे दे ना बेसिकली उसको नाउन बोलते हैं। ओके, जो क्या का आंसर दे दे उसको नाउन बोलते हैं। सो हमें नाउन की ज़रूरत है तो वार्मथ फ्रॉम। अगर आप डीप Grammar में जाएँ तो फिर इस तरीके से, अदरवाइज आप वैसे भी थोड़ा एलिमिनेट कर सकते थे, वार्मथ होगा।
अगला देखिए, the prisoners are kept at constant surveillance. अच्छा, सबसे पहले तो यहाँ पे आपके लिए एक है वर्ड सर्विलांस, याद करिए इसको, क्योंकि आप इसको प्रैक्टिस करिए लिख के एक दो बार, क्योंकि ये जो है ना आपका स्पेलिंग एरर में भी कई बार पूछा जाता है, डबल एल आएगा, याद रखिएगा। अच्छा, अब हम आते हैं सेंटेंस इंप्रूवमेंट पे। द ये भी बहुत अच्छा, ये एक मैं मानूंगा इसको सेंटेंस को, क्योंकि इसमें अगेन phrasal verb दे दिया गया है। The prisoners are kept at constant surveillance, kept under, kept with, kept by. So keep under surveillance होता है, कीप अंडर ये आपका राइट आंसर है, ठीक है। कीप अंडर कांस्टेंट सर्विलांस मतलब अपने नज़र के अंदर, नज़र के अंदर अंदर रखना, पूरा नज़र रखना, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कीप कैप्ट अंडर। कीप का पास्ट कर दिया इन्होंने कैप्ट। अच्छा, ये रिवीज रिवाइड मतलब रिपीट हो गया, चलिए कोई बात नहीं, ये वाला रिपीट हो गया तो इसका आंसर अगर आपको पता है तो बता दीजिए मुझे क्या होगा, मैंने अभी थोड़ी देर पहले ये आपको करवा दिया है। अगला देखिए, Japan has made important and original contributions inside some fields like photography and electronics. So Japan has made important and original contributions किसमें? सम फील्ड्स में, like photography and electronics. So जब आपको आंसर लेना है तो कैसे पढ़, पहले सबको पढ़ लीजिए आप। On some field, for some field, in some fields. So some है ना, सम के बाद यहाँ पे फील्ड्स आना चाहिए, ना कि फील्ड। सो आप ऐसे भी पता लगा सकते हैं कि भाई ये दोनों आपके गलत हो गए। अब इनसाइड बचा यहाँ पे और यहाँ बचा इन। सो इनसाइड सम फील्ड्स नहीं होगा ना, इन का मतलब होता है कि आप जनरली बात कर रहे हैं किसी के अंदर। इनसाइड का मतलब होता है एकदम बिल्कुल एकदम कोई ऐसी चीज जो चारों तरफ से सराउंडेड हो, आप उसके अंदर हैं। I am inside the room, right, like that, inside the class. So यहाँ पे जो आपका आएगा इन वाला सही आएगा, in some fields like photography and electronics. तो ये आपका राइट आंसर है। खत्म हो गया, ओके, खत्म हो गया हमारा phrase sentence improvement CGL 2020 के। अगर आपको क्लासेस अच्छी लगेंगी तो मैं आगे भी लेक्चर देता रहूँगा, और कैसे मुझे पता चलेगा क्लासेस अच्छी लगी हैं वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इसके अलावा आप ध्यान से देखिए, वन वर्ड, CGL मतलब previous year paper, cloze test, idioms, ये सारा हम करवा रहे हैं। सो आप लोग इसके लिए सब्सक्राइब करके रखिए maths by ashish sir को, इंपॉर्टेंट है सब्सक्राइब करना, और शेयर भी करिए, क्योंकि जितने ज़्यादा आपके दोस्तों को पता चलेगा उतने ज़्यादा वीडियोस को देखा जाएगा, तो उतना ज़्यादा लेक्चर्स आपको मिलेंगे, राइट। तो चलिए फिर आपसे मिलेंगे अगले क्लास में, और आज की क्लास को यहीं स्टॉप कर देते हैं। पढ़ते रहिए और वीडियो देखते रहिए हमारे। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।